प्रस्तुत है एक कविता, चुप क्यों है सभ्यता? लौट लौट आती है कविता अपने कवि के पास, समझना चाहती है नए नए संदर्भों में बदलते हुए अर्थों को। जानना चाहती है कि क्या कवि की नज़रों में अभी भी अभिशप्त है मिडास? जबकि उसने रच डाले हैं चम्मच, छुरी, कांटे, और वह बिना छुए ही जिसे चाहता है निगल जाता है, और जिसे वह बस छू भर देता है, वह तो चमचमाता ही है सोने सा। पीढ़ी दर पीढ़ी अपनों के ही सर पर हाथ धरे, क्यों नहीं सीख पाता भस्मासुर नाचती हुई मुद्राओं के मोहन मंत्र? क्यों नहीं दिखाई देते उसे लाख के ऊपर देवता दूहते हुए उसकी तेल संपदा इराक में? और क्यों हर बार जननी पर ही लादा जाता है खप्पर का भार? क्यों मजबूर किया जाता है उसे पीने के लिए अपनों का ही रक्त? बीज का क्या कोई दायित्व नहीं होता? चुप क्यों है सभ्यता सिंधु की घाटी में? प्रस्तुत है एक कविता जिसका शीर्षक है धर्म युद्ध। मुझे नहीं पता कि कभी होते हैं धर्म युद्ध या युद्धों में होती है धर्म की विजय, पर मैं यह अच्छी तरह जानता हूँ कि युद्ध में जो भी जीतता है धर्म उसी के साथ खड़ा हुआ दिखता है। यदि महाभारत में सुयोधन जीतता तो हमारा सारा समय कुंती को कुल्टा, द्रौपदी को वैश्या कहते हुए बीतता, कृष्ण कुटिल, अर्जुन हीज और भीम हमें बोधा नजर आता, हर जगह भगवान शकुनी को पूजा जाता। और यदि हिटलर जीतता तो सच मानो मेरे दोस्तों, हिरोशिमा और नागासाकी में मानवीयता के खिलाफ किए गए अपराधों के लिए ट्रूमैन का अंतिम दिन फांसी के फंदे पर बीतता।